हेलो दोस्तों, वेलकम बैक. आज की इस वीडियो बहुत ज़्यादा ही शानदार होने वाली है क्योंकि डीएसयू का फॉर्म जो है रिलीज हो चुका है। अभी अभी नोटिफिकेशन आई है कि डीएसयू का फॉर्म जो है वो रिलीज हो चुकी है। तो जी हाँ दोस्तों, आपको फॉर्म की लिंक कहाँ पे मिलेगी, कैसे आपको अप्लाई करनी है, ये सारी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी और साथ में साथ एक्स्ट्रा आपको जानकारी मिलेगी। तो आपकी क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनको पता ही नहीं है कि कौन कौन से कोर्सेज है, कौन कौन कोर्सेज में अप्लाई उनको करनी चाहिए और कौन से जो कोर्स है उनको पता ही नहीं होता है कि एलिजिबल है या फिर नहीं है, रजिस्ट्रेशन फ़ी कितनी है, लास्ट डेट कब तक है, ये सारी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। और रिजर्वेशन की बात करें तो बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जो शेड्यूल कास्ट से आते हैं, एससी से आते हैं और ओबीसी से आते हैं, जनरल से भी आते हैं। तो जो रिजर्वेशन है इसके बारे में हम लोग भी बात करेंगे और बात करेंगे सीट मैट्रिक्स। बहुत सारे कैंपसेस हैं, बहुत सारे कोर्सेस हैं, लेकिन उसमें कितनी सीटें हैं ये सारी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। और फी कितनी हो, होगी, देखिए सब जानना चाहते हैं कि फ़ी कितनी है। आ, हर एक सेमेस्टर की फ़ीस आपकी कितनी पे करनी होगी डीएसयू को, पर ईयर आपको कितनी फीस देनी होगी डीएसयू को, ये सारी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। बिना वक्त गवाए आइए हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। चलिए दोस्तों।
तो दोस्तों डीएसयू ने अपना ब्रोचर रिलीज़ कर दिया है। अब डीएसयू ने बहुत सारी चीज़ें जो है चेंज कर दिया है। तो देखते हैं दोस्तों क्या क्या चेंजेस किया है अपने ब्राउचर में और देखते हैं आगे। जैसे कि पहले की जो आप फ़ीस देखेंगे तो डीएसयू में फ़ीस जो है पहले कम थे, अभी बढ़ा दिया है। आप देख सकते हैं कि पहले की जो फ़ीस थी 2023-24 में ये जो फ़ीस ये थी, तो अब ये क्या क्या है डीएसयू ने चेंज कर दिया है। तो आप देख सकते हैं कि क्या क्या चेंजेस कर दिया है। इस वीडियो में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी और सीट मैट्रिक्स भी आपको मैं दिखाऊंगा। बहुत सारे कोर्सेज़ हैं जो हटा के, जैसे DSEU Dwarka campus में कंप्यूटर साइंस था तो उसको हटा दिया और कहीं और शिफ्ट कर दिया। बहुत सारे सीटें जो है कम कर दिया है। तो आइए देखते हैं दोस्तों क्या क्या चेंजेस हुआ है डीएसयू में और साथ में बात करेंगे सारी चीज़ों के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं जो डीएसयू का रजिस्ट्रेशन फ़ी है वो हज़ार रुपये है, मतलब एक हज़ार आपको रजिस्ट्रेशन फ़ी की लगेंगे। ठीक है दोस्तों, ये रिफंडेबल नहीं है, आपको ये रिफंड नहीं होगा। उसके बाद से हम बात करते हैं दोस्तों इसकी लास्ट डेट जो है डीएसयू के रजिस्ट्रेशन का वो है पंद्रह जून सैटरडे को है। आपको साढ़े पाँच से पहले, पाँच बज के थर्टी मिनट से पहले आपको फॉर्म जो है फिल कर लेना है। उसके बाद आप करेंगे तो कंसीडर नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, तो आप पंद्रह तारीख से पहले आप फिल कर लेना फॉर्म साढ़े पाँच बजे से पहले। ठीक है दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। तो दोस्तों आप देखते हैं दोस्तों डीएसयू कौन कौन से प्रोग्राम जो है ऑफर करती है। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले करती है जो है फुल टाइम डिप्लोमा प्रोग्राम्स जो ऑफर करती है वो है diploma in architecture, diploma in automobile engineering, diploma in chemical engineering, diploma in civil engineering, diploma in computer engineering. ये सारे कोर्सेज जो है वो डीएसयू ऑफर करती है फॉर डिप्लोमा। ठीक है दोस्तों, अभी यूजी का नहीं आया अंडर ग्रेजुएशन का, तो वो आएगा तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आप देखते हैं एलिजिबिलिटी की क्राइटेरिया, मतलब आपको जब एडमिशन लेंगे तो आप एलिजिबल हैं कि नहीं किसी कोर्स के लिए। अभी आप अगर डिप्लोमा करना चाहते हैं तो आपको टेंथ पास होनी चाहिए। आपको जो चालीस परसेंट होनी चाहिए या फिर चालीस परसेंट से ज़्यादा होनी चाहिए। चालीस परसेंट से आपके परसेंटेज कम बन रहे हैं तो आपको नहीं हो पाएगा डिप्लोमा के लिए। ठीक है दोस्तों, तो अभी ये कंफर्म नहीं हुआ है कि जो मेरिट बेस पे होगी आपकी एडमिशन या फिर सी ई टी पे होगी। जो पहले एडमिशन होता था वो होता था सी ई टी पे, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट पे। अभी जो है डी एस यू ने अभी साफ साफ बताया नहीं है कि मेरिट बेस पे आपकी एडमिशन होगी या फिर सी ई टी बेस पे होगी। ठीक है दोस्तों, तो अभी जैसे ही साफ साफ रिलीज़ करता है डी एस यू तब मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा कि मेरिट बेस पे एडमिशन होगा या फिर सी ई टी बेस पे होगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं क्या है। अब बात करते हैं दोस्तों रिजर्वेशन की। जो रिजर्वेशन है, कितनी परसेंट रिजर्वेशन है कैटेगरी वाइज हम डिस्कस करेंगे। जैसे मैं बात करूँ शेड्यूल शेड्यूल कास्ट की तो वो पंद्रह परसेंट है, और शेड्यूल ट्राइब की बात करें एसटी की तो वो है सेवन पॉइंट फाइव है, और ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर की जो है वो सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन है उन लोगों के लिए जो ओबीसी से बिलोंग करते हैं। जब हम बात करें ईडब्ल्यूएस की तो इनकी रिजर्वेशन है वो दस परसेंट है, इनके लिए दस परसेंट जो है सीटें रिजर्व्ड रहेंगी डीएसयू में। और जब बात करते हैं जो फिजिकली डिसेबल हैं तो उनकी जो है पाँच परसेंट सीटें रिजर्व्ड रहती है। डिफरेंस वालों के लिए पाँच परसेंट सीटें जो है रिजर्व्ड रहती है। अब आगे देखते हैं दोस्तों, जैसे रीजन की बात करें अगर जब हम लोग दिल्ली से हैं जैसे, तो दिल्ली वालों के लिए हमें कितनी रिजर्व मिलती है सीटें, तो 85 परसेंट सीटें जो है रिजर्व्ड रहती है दिल्ली वालों के लिए इनसाइडर। अगर आप आउटसाइडर हैं दिल्ली से, दिल्ली से बाहर से हैं जैसे हरियाणा, यूपी, बिहार, पंजाब, तो आपके लिए सीटें जो है पंद्रह परसेंट जो है रिजर्व्ड रहती है। आउटसाइडर हैं आप, दिल्ली रीजन से नहीं हैं, तो आपके लिए पंद्रह परसेंट सीटें जो है रिजर्व्ड रहती है। तो अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं क्या है। दोस्तों अगर जब हम बात करें सीट मैट्रिक्स की तो फुल टाइम डिप्लोमा प्रोग्राम्स की आप देख सकते हैं बहुत सारे जो है सीटें वो कम हो गई है, किसी कैंपस में, किसी कैंपस में ज़्यादा हो गई हैं, तो वो सारे डिस्कस करेंगे। जैसे पूसा कैंपस में क्या हुआ है, साठ सीटें हैं ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग की, और डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग की एक सौ बीस सीटें हैं। ये पूसा कैंपस की बात हो रही है, पूरी डी एस यू की बात नहीं हो रही है। तो आप देख सकते हैं पूसा कैंपस में जो इलेक्ट्रॉनिक्स की सीटें हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग का इन, इनका जो सीट है एक सौ बीस है। और बात करें डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग की तो इनकी एक सौ अस्सी सीटें हैं। ये ये है पूसा कैंपस की। अब बात करते हैं दोस्तों रजोकरी कैंपस की। आप देख सकते हैं पूसा कैंपस में और भी कोर्सेस हैं, तो आप देख ले ध्यान से। रजोकरी कैंपस में आप बात करें तो कंप्यूटर साइंस की जो है अस्सी सीटें हैं, और अंबेडकर और सखरपुर दोनों मिला के जो सीटें हैं सौ है डिप्लोमा कंप्यूटर इंजीनियरिंग की। और बात करें इलेक्ट्रॉनिक्स की तो एक सौ अस्सी सीटें हैं। और देखिए आर्यभट्ट और अशोक विहार इन दोनों में कितने हैं, आर्किटेक्चर, डिप्लोमा इन आर्किटेक्चर इसमें है साठ सीटें, और अशोक विहार और आर्यभट्ट इसमें है सिविल इंजीनियरिंग की साठ सीटें हैं। और इसमें देखिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की साठ सीटें हैं और मैकेनिकल इंजीनियरिंग की एक सौ बीस सीटें हैं।
आप एक बार रीड आउट कर सकते हैं, क्योंकि मैं ज़्यादा लेंदी वीडियो हो जाएगी अगर जब मैं सबका एक एक करके मैं नाम लूँगा तो तो आप पॉज करके आप रीड आउट कर सकते हैं। ये जैसे जीबी पंत हो गया, ओखला हो गया, ये सब आप पढ़ पढ़ सकते हैं। महारानी बाग हो गया, मीराबाई हो गया, इन सारी कैंपसेस में कितनी सीटें हैं आप रीड आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आप बात करते हैं फ़ी स्ट्रक्चर की। जो पहले का फ़ी स्ट्रक्चर था तो आपको मैंने दिखाया कि पहले का फ़ी स्ट्रक्चर इतना था 2023-24 का, अभी जो फ़ी स्ट्रक्चर है वो चेंज हो चुका है। इसमें देखिए दोस्तों फ़ी स्ट्रक्चर है डिप्लोमा प्रोग्राम्स एंड अगर जब बात करें डिप्लोमा आर्किटेक्चर, इन दोनों का अलग अलग है। तो हम बात करते हैं पहले डिप्लोमा प्रोग्राम्स की। तो जो डिप्लोमा प्रोग्राम्स की है ट्यूशन फ़ी है दस हज़ार, और दस हज़ार देने के बाद आपको अलग से फिर से पेमेंट करना पड़ेगा। जनरल कोजन जैसे आप तोड़ फोड़ करते हैं तो उसके लिए पहले से एडवांस में आपको हज़ार रुपया पेमेंट करना होगा, ये रिफंडेबल है, ठीक है। और फिर उसके बाद से लाइब्रेरी फ़ीस है दो हज़ार, उसके बाद से लाइब्रेरी मनी है पाँच सौ, ठीक है। उसके बाद से अगर जब बात करें हम, ये रिफंडेबल नहीं है, ये जो है रिफंडेबल नहीं है, ठीक है। तो इनरोलमेंट फ़ीस जो है दो सौ रुपया है और आईडी कार्ड फ़ीस सौ रुपये है, ठीक है दोस्तों। तो फिर आप बात करते हैं इसका एडमिशन फ़ीस कितनी है, पाँच सौ है, स्पोर्ट फ़ीस पाँच सौ है, ठीक है, लाइब्रेरी फ़ीस पाँच सौ है, I T E S पाँच सौ है, एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ फ़ी पाँच सौ है, लाइब्रेरी फ़ीस हज़ार रुपये है, डेवलपमेंट फ़ीस हज़ार रुपये है, एग्जामिनेशन फ़ीस दो हज़ार है। और बात करते हैं दोस्तों ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट सी सी फ़ी जो है दो सौ है, डुप्लीकेट आईडी कार्ड, आप ओरिजिनल एक आईडी कार्ड तो बनेगा, फिर आप डुप्लीकेट भी बनवाना चाहते हैं तो सौ रुपये एक्स्ट्रा लगेंगे उसके लिए भी। अब देखिए दोस्तों, अब ये डिप्लोमा आर्किटेक्चर की है, डिप्लोमा आर्किटेक्चर का फ़ी स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, ट्यूशन फ़ी है पच्चीस हज़ार, ठीक है दोस्तों। ये एक सेमेस्टर की बात हो रही है, पूरे साल की बात नहीं हो रही है। एक सेमेस्टर की आपको पच्चीस हज़ार देना होगा और डिप्लोमा वाले जो हैं ऊपर उनको देना होगा दस हज़ार। ये आर्किटेक्चर जो है इन लोगों को कितना देना होगा, इनको देना होगा पच्चीस हज़ार और ये एक्स्ट्रा इनको देना होगा। मैंने अभी बताया वो सेम ही है, आप एक बार देख सकते हैं, ये सारे सेम ही हैं। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं दोस्तों। अगर जब हम बात करें D S U Pusa campus में कौन कौन सी कोर्सेस है, तो देखिए डिप्लोमा ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग है, डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग है, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग है। आप देख सकते हैं बहुत सारे कोर्सेज हैं जो पूसा कैंपस में है। और, और अगर हम बात करें रोजोकरी कैंपस में, तो आप रोजोकरी कैंपस में आप देख सकते हैं डिप्लोमा कंप्यूटर इंजीनियरिंग है। अगर हम बात करें D S U Okhla campus की, तो देखिए डिप्लोमा ओखला कैंपस में जो है ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग है, सिविल इंजीनियरिंग है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, रोबोटिक एंड प्रोसेस ऑटोमेशन है, ये सारी जो है ये ओखला कैंपस में है, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों कस्तूरबा एंड पीतमपुरा कैंपस की। तो देखिए दोस्तों diploma in civil engineering course है ये, ठीक है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग है, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग है। अब बात करते हैं दोस्तों आगे Aryabhatta DSU Ashok Vihar campus की, ठीक है दोस्तों। डिप्लोमा इन आर्किटेक्चर है, डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग है, डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों Ambedkar D S D S U Shakarpur campus की, तो डिप्लोमा इन कंप्यूटर इंजीनियरिंग है, डिप्लोमा इन इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग है, ठीक है। मीराबाई और महारानी बाग जो कैंपस है, ये जो पिंक पिंक वाला आपको दिख रहा है ना, ये सिर्फ गर्ल्स के लिए है। तो इसमें जो है आर्किटेक्चर है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग है, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग है, ठीक है दोस्तों। अब गुरु नानक देव रोहिणी कैंपस की अगर जब हम बात करें तो डिप्लोमा, देखिए इसमें ये ये कोर्सेस है, ये डिप्लोमा के ये कोर्सेस हैं। और जब हम जफरपुर की बात करें, जफरपुर कैंपस में, तो इसमें डिप्लोमा इंजीनियरिंग है। और हम आगे बात करें, और जब हम आगे बात करें वासेपुर की, वासेपुर में देखिए diploma tool and die making है, जो है कोर्सेज डिप्लोमा के लिए हैं, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आपको मैंने ये भी बता दिया कि कौन सी कैंपस में कितनी सीटें हैं, किस आ, कौन से कोर्सेज में कितनी सीटें हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, ठीक है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।